नमो नारे जैगो माता वंद मात्रमा भारतिक उपनाम और फिरदैशे ओम्शम शनिष्चारा एन। फिरदैशकों मित्रों शाथ्यों हमारा जीवन एक प्याला है और हमारे उपर निर्फर करता है कि इसे हम परिपून रूप से कब भर हैं। और जब आप चालोगो इसको परिपून रूप से भरना तो माया का अंदकार आपको प्रेशान नहीं करता है। मित्रों शाथ्यों आज 26 जुलाई है और कल 27 जुलाई है और यानि ठिक आज से दो दिन बाद यानि 29 जुलाई 2022 देवगरू ब्रश्पती स्वरासी मीन में वक्री होंगे बारा राश्यों पर क्या प्रभावर हेगा ये वीडियो गुरुमंत्र विद्धाती महराज पर है इसे जरूर देगा। और गुरुमंत्र विद्धाती महराज जो आपका अपना यूट्यूब का चनल इस पर ये वीडियो है देख जरू लेना भाई ओम नमोना रहे हैं और बात करते हैं आज के पंचांकी स्रावन मास क्रेशन पक्स की त्रियो दशी विक्रामशन दोहजार उनाशी स्रावन मास अगली तीदि can 40 का स्रावन चार तद अनुषार मंगलवार 26 जुलाई 2,022 ते दि का स्रावा प्सकाल साम 6 बज के 46 मिंट अगली तिती चतूरदसी होगा। सुरुदिकाली योग व्यागात योग है और योग का समाप्तिकाल साम 4 बज के 8 मिंट अगला योग हर्स होगा। शुर्धकाली नख्षत्र आधरानक्षत्र में राउ है और नख्षत्र का dov- smackvoo है और नख्षत्र का स्वाम् Laughterकाल सथया जुलाइज करॆ दीन में चंडेव ने पुष परपित करना पराशुब रहगा एक सवार्त मंगलवार दिन अनावसक ब्यगन परिष्टनाई दुरगटना बहुत होती है क्या कर है अनावसक दुरगटना और परिषानियों का सामना करना पड़ा तो आज मंगलवार का दिन है तस पर साथ लाल चंदन से शिविलिंग पर शम लिखिए शंपून कश्टों का निवारण वे यह अदभुद है लगातार 11-21-40 मंगलवार कर ले मित्रशाथ क्यों केरियर कारोबार नोकरी व्यविशाई में अनावेश्च परेशानी कश्ट या तकलीफ है या जौब को लिक परेशानी यह लगातार 21-21 मंगलवार देना वर बात करते हैं ग्रहे योगाई लगन विशूरी देव रबुद्द्ध मित्षुंड राषी में में राष्ट्पती देव में में राष्ट्स Polsce में बक्री यवस्ता में और केतु दूला राषी में दोपर 12 बजे से लेकर 12 बज़ गर 55 मिनद तक अब 25 मिनड तक आज की दिन कोई भी शुबकार्य करने है का शबसे उत्तम मुर्थ यह 55 दिन नहीं और कोई भी नयार शुबकारी जिस कारे में चीर कालत का लाब लेना हूं से अबिजीत मुर्थ में करी और अबिजीत मुर्थ भगवान से हरी को बहुत प्रिया है शातियों चोगडिया की बात करते हैं, लाब का चोगडिया, अमरित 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 का चोगडिया, अ करना शोदा करना पुंजन विस करना अनुकूल और उचित माना ने गया इस सलामेरी मर्जी आपके आज की दिन यात्रा पे जाने से फुर्फ गुर का श्यवन करके यात्रा पे निकलेंगे तो कस्ट कामा है प्रिदर्शकों मित्रों शाक्रिय। और शाथियों 26 जुलाई आपका जनम दिन या फिर शादी की साल गरे तो दाती महराज की और से आपको हर्दिक सुबकामने आपका जिवन खुश्यों से भरा रहे शनीदेव आपकी रक्षा करे प्रभू के चल्णों में मेरी प्राथ था 26 जुलाई आपका जनम दो और 6 को ज लीडर सिर्फ का गुण कुट कुट के भरा हुआ है आगे रहने का गुण आपको कुट कुट के भरा हुआ है यह आपके जीन्स में है और आपको एक अच्छा लोगपरी लीडर बनाता है आप बहुत परिश्रम यह बहुत महनती है और आपके अपने अथक परिश्रम और करना हैं यह आप से बैतर कोई नहीं जानता है चीजों को मैनेज करने की कुछ्छता में आप महारत हासिल आप बहुत परिपकुत और बहुत गंभीर प्रकृति से व्यक्ति और गंभीरडा के साथ इतब कारिय प्रखान लेते हैं दूसरों की भावों को आप बहुत आसायनी से प्रक लेते हैं बहुत कम बोलते हैं समस्ष से जादा है यानि आप अंतरमगी व्यक्टिंट Aww आर्थिक इस्तिति की मैं बात करूँ तो आपको धन संग्रे करने की अच्छी परवर्ती है। आप वेर्थ की काम में पैसा नहीं खर्च करते। बहुत सोच समझ करते। आविश्यक्ता अनुसार खर्च करते। अच्छा खासा धन आपके पास रहता है। अगर आपके बारे में कुछ जानकारी थी। चब्वी जुलाई आपका जनम दिन या फिर साधी की सालगरे जो उपाय बताने जा रहा हूं यह आपको वर्ष भर लाब देगा। अगर आपका जनम दिन तो आप खुद इस उपाय करें। अब हनुमान जी के आगे सुद्धे सीखी का दीपक जलाई जनम दिन परजिट कर दिन और एक पाठ हनुमान चालेशा का करते है। जब आप पाठ करें। जनम कुछ ने कुछ ने कुछ ने कुछ ने कुछ ने कुछ तकलिप और कश्ट का संके दे। तो यह अच्छा नहीं माना है। ठेक इसी प्रकात दूसरे और बारवे और छटे भाव और दस्वे भाव के स्वामियों की यूति हो जाए। । जब आते का दूसरा भाव आपका धन है। अब समझ से तीसरे है यूति याणि सश्टे सकी साथ बारवे किसी भाव में एक साथ वी राजमान हो क्या प्रशानें आईगी। कुल्ले का च्छता भाव क्या है रोग ने रिपू और यह भाव जीवन में आने वाली प्रतिव परिक्षाओं को भी दिखाता है जब च्छते भाव का श्वामी दसंभाव में बैर जाता है तो जीवन में कामकाज, कारुबार, नौकरी, व्यविशाई को लेकर चुनोतियों का सामना करना पड़ता है, आज जीविका की छेतर में कड़ी महनत और कठीन परिश्रम करना पड़ता है, समझने की कोशिश करेगा, है ऐसा तो देखिएगा, लेकिन ध्यान रखेगा शातियों, यह जो चीज़ें हैं, नकारात्मक मैंने का कि परिशाई, इसके कुछ सुब परिणाम भी मैंने देखें, उस पर भी कभी चर्चा करूँगा, हमें बात करूँगा आपके राजशिपल की, यह जो राजशिपल आपकी चंदरासी, आपके नाम राजशिपल राधारिफ है, राजशिपल पुर्शों के लिए है, महिलाओं के लिए, बुज़रगार बढ़ेगा, कमुनिकेसिन स्केल बहुत अच्छा रहेगा, नौकरी को लेकर, व्यविशाई को लेकर, कामकाज को लेकर, छोटे भाई बढ़ेनों को अच्छा साथ मिलेगा, आपको उनतिक अउसर पाप्त होगे, आपकी युक्ति, आपका काम करने का तरीकार, आपकी शक् और स्वाजन की वज़े से जो कारी सिर्दी मिलेगी, परिवार का वाताम खुश्यों से भर रहेगा, और स्वास्ति भी उत्तम रहेगा, आर्तिक पक्षुदर होगा साथ हैं, आप युवा हैं, विद्यार्ती हैं, नौकरी में उच्छ अधिकारियों को श्वयुक प्राप भी प्राप्त होंगे, और सिक्षा के छेतर में बावसर अच्छे मिलेगे, क्या करें, कारी की गुपनेता बना क्या रहे, क्या ना करें, किसी का दिल न दुखाए, शुबंगे छे, शुबंगे पीला, भागे आपके पक्ष में पच्चासी प्रसंद लाब का संकेदर हैं, प्रादिकाल नित्य कर्मेशन आनों प्राण सरधा प्रुवक्त, हन्मान जी की स्रीचर्णों में, आज आठ चुट की सिंदूर अर्पीत करना बड़ा शुबंगे नमनाइन बात करते हैं, विर्श्वरासी दूसरे भाव में चंदरमा, और दूसरे भाव में चंदरमा, र बड़ी कुंजी भी और आपकी पूंजी भी है, आउशक्ताओं की पूर्ती होगी, शारिक और मानसिक तनाव से मुक्ती मिलेगी, परिवार और शंतान के साथ समय बैतित करने का मौका मिलेगा, और केरियर और कारुबार और नौकरी और एजुकेशन के चितर में विद्या अक्री में सपलता मिलेगी, परिश्य और प्रतियों प्रणाम अच्छे भी लेंगे, वेवशाय भी अचर मनोबल बद्बूत रहेगा, क्या करें, आतम विश्वास को बना करें, क्या ना करें, अपने निर्ने दूसरों पर न छोड़े, शुबंग नमा, शुबंग नीला, में संचरन कर रहा है, शितारों की चाल, इस बात का संकेदरी भाग्या, आपकी पक्ष मक्रवण काम बनेगे, मना आउश्यक्ताओं की प्रतियों मनोबल बहुत मजबूत रहेगा, मनवांचित कारिये बनने से परिवार का बातावन आपके पक्ष में रहेगा, धन का जो सं करना इस बात का संकेदरी है, कि जो कैरियर का छेतर है, वो बड़ा मनोनकूल रहेगा, लाब मिलेगा, सपलता मिलेगी, रुकिवे काम बनेगी, धन की प्राप्ती, और आप विद्यार्ती है, और उस शिक्षा की अध्यन रहेगे, इस्कूल, कॉलेज, सिक्षन, संसान, किस ना करें, शुबंग पांश, शुबंग शपेद, भागिया आपकी पक्स में, 80% लाब का संकेदरी है, वो किसी गरीब निधन, स्वागन इस्प्री को दान में देना बड़ा सुब रहेगा, नमनन, और बात करते हैं, करकराशी, 12 भाव में चंदर्मा, 12 भाव में चंदर्म इस नीटी को अपनाना आज मोटा नुक्षान देगा, मैं यह नहीं करूँ कि आप समझदार नहीं, आप समझदार है, लेकिन जो आपके सामने खड़ा वो भी समझदार हो सकता है, इस बात को स्विकार करिएगा, नहीं तो परिवारिक सम्दों में मन मुटाब, कारोबार म केरियर, कारोबार और पढ़ए की छितर में कोई निरनाय नहीं लिए, और छोटे-मूटे अवरोद आएंगे, थोड़ सा हिम्मत और मन को मजबूत रखना होगा, ऐसा कोई कारी नहीं करे, जिसे दंड भूगत ना पढ़े, किस बात का ज्यांदे, कानून के दाएरे में र आपका संकेदर, करकराश वालो, प्रातेकाल, नित्य कर्म नो, शनानो उप्रान, शर्धा पूर्व, शपेद जो मीठा बूरा होता ने, पांच मुटी, शाथ मुटी, जो आपकी सर्दा है, सूरी उदे की समिछ चीटियों को डाले जीगा, कस्काम आएगा, नमनन बात करत शिंगरासी, ग्यारवे भाव में चंदरमा, और ग्यारवे भाव में चंदरमा, राव के नक्षत्रों में शंचरन कर रहा है, ग्रगोचर उत्तम और लाबदाइक फलों का संकेदर, व्यवशाई, शम्यंदी, परेशान, श्यमुक्ति मिलेगी, कारोबार में इस्थिता छोटे भाई-बेनों को शफलता मिलेगी, छोटे भाई-बेनों का साथ मिलेगा, सुर्फ समाचारों की प्राप्ति होगी, पारवरी जिम्यदरियां पूर्ण करने में शफल रहे, बहुत अनकूल समय है, आप युवा है, महत्मुन कारी को निश्पातन होगा, ने सोदों क लाब मिलेगा, गणवानिये लोगों से सुक और स्वयोग मिलेगा, परिक्षा की त्यारी कर रहे, युवाओं को अच्छे लाब का संकिर नजरा रहा है, क्या करें, थोड़ा सा बैटी है अपने साथ, शुवावलोकन करें, देखिए अपनों के आपसे गलती कहा हो रही है क्या अपने से अच्छा जज अपना और कोई हो नहीं सकता है, शुवावलोकन करें, क्या ना करें, यात्रा में लाब परवाई ना करें, शुबंग एक शुबंग और इस भागिया आपकी, फक्सम पच्छातर परसंद लाब का संकिर रहे, शेंगराशवालों, आज सर्धा प्रभु का आज पूजन करेंगा, कस्ट बतेंगे, नमनन और बात करते हैं, कन्याराशी दसंभाव में चंदर्मा, और दसंभाव में चंदर्मा राहु के नक्षतरों में संचरन करना, उत्तम फलों का संकिर, राजनितिक वर्चसु बढ़ेगा, प्रसासनिक बल कारोबार विश्तार का आउस्तर मिलेगा, देश विदे से ने कारोबार इस्टमन बनेगी, शास और प्राकर्म के साससुबकारी की योजना दी बनेगा, और स्वजनों से मेल मिला पड़ेगा, और मन प्रसंद रहेगा, आप यह वा हैं, आज आपको कारी छेतर में उत्तम अच्छे प्रणाम की प्राप्धिगी, विद्यारतियों के लिए आज का दिन बड़ा शुब है, बस रातरी भर्मन ज्यादा ना करें, क्या करें, सास पुरकारी में डटर है, क्या ना करें, कारी चितर में लापरवाई ने करें, सुबगार, सुबरण प्रपल, भागिया जाओ को खिला है, या किसी गरीब निधन श्वागन इस्प्री को दाग में दीगा है, नम भाव में चंदर मा, रहु के नक्षतर में संचनर का रहा है, समय इस बात का संकेदर है, धीरे धीरे मना, धीरे सब कुछ होई, माले सीचे के वडारे तु आए फल, ठोड़ा सा धै जारी है, शमय का इंदजार, वेट और वाच, नक्षतर गरना कहरी कि धन मिलेगा, आवश्यक्तम भी पूर्ती होगी, उठापटक शमाप्त होगी, राख खुलती भी नजर आएगी, लेकिन धैरी और स्यम का परचे देना बहुत जरूरी होगा, नक्षतर गरना कारियों मे आप युआ है, विद्यार्ती है, आज का दिन विशेश चुरूप से परिश्रम और महनत और शंग्रस का फल देना वाला हो, किसी भी तरियों की परिशायत सफलता आपको मिलेगी, इदि आप शियम कुछ काम करना चाहते हैं, तो आपके लिए अच्छा दिन है, जॉब में प्रादकाल नित्य गंवर्श इनान रुपरान शर्धा पुरूवक आज शियम मंदिर में सपेज चंदन का दान देना पड़ाशु बढ़ाएगा, लकडी का चजव आता, चंदन आता, चंदन का दान शियम मंदिर में दान दीजीगा, नमनान बात करते हैं, आज जो प्रेशानी आरे उसमें कम आएगी नहीं, तो आज काम का आज नौकरी व्यविशाय में उठापटक बहुत है, विरोध बहुत हानी है, और सरकार की तरस पे भी कहीं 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 कभी बादान अजर आ रही है, उच अदिकारें से प्रेशानी और अन्बन होशक् तो विवादों में ना पड़े, पुझी निवे से नहीं करे, व्यविशाय विस्तार से बचे, सरकारी मामलों में पंगा नहीं ले और वहन आदिको सावधानिस चलाए, आप युवा हैं, आज बुजर्गों की बातों की मजाक नहीं हो रहे हैं, बुजर्गों की बातों प क्या ना करें, अपनों की आगे की अवहिला ना करें, शुबंग 6, शुबंग मेरून, भागिया आपकी पक्ष में, 30% लाब का संके दे रहें, विर्शिकराजलों प्रादकाल नित्य कर्मों सिनानों उपरान शर्धा पुर्वक, ब्रह्ममूर्त में, हनमान जी की चर्णों में, सिंदूर अर्पित का ना बड़ा सुबरेगा, आठ चुठकी या फिर 108, और नमुनान बात करते हैं, धनुराशी सब्तों बहा में चंदरमा, और सब्तों बहा में चंदरमा, राओ के नक्षतरों में संच्टरन का राए, ग्रगोचल लाब शपलता और खुशी का संके कारिचत में शपलता मिलेगी, शुफलों की प्राप्ती होगी, इस्ताइश शुक और संपत्री में ब्रदी होगी, किसी मांगली कारे में शामिल होने का मौका में घर में भी मांगली कारी संपन होगा, शुक और समर्दी का उपभोग करेंगे, नई पराने मित्रों से मिलने का प्रबल योग है और दांपति जिवन खुशों से भरा रहेगा दांपति जिवन का जो मनुमाला लिने जो वैचारिक मत्वेद उससे मुक्ति मिलेगा आप युआ हैं कोई परिक्षा है कोई प्रतिवक्ता है कोई काम है नौकरी में है कोई जौब को लेकर इंटर्वी है दिन बड़ा शुब रहेगा क्या करें जहां भी आप रहतें शामाजीक व्यवस्ता में कंधा से कंधा मिला कर सपोर्ट करें क्या ना करें अज धनोधार मत दी सुबंग पांच शुबंग प्रपल भागया आपके पक्षमें साथ परसंद लाब का संकिते धन्दा चलो प्र छटे भावी चंदर्मा राहू के नक्षतरों में संच्रण करा ग्रगोच शुब है शमय पक्ष आप आपके पक्ष में भागया आपके पक्ष में करवट ले रहा और लाब शपलतार अच्छी अवस्तरों का संकितना जरा रहा है शुबर मांगले कारी शंपन होंगे मन में सासर उस्ता बन रहे है रुख वे धन की प्रापती होगी क्यों कि काम शुरू होगे कारोबार श्रमन्दी परिशान से मुक्ती और नए करवबारी प्रस्ता भी मिलेगे मित्रधन मिलेगा आवश्यक्ताम की पूर्थ होगी नौकरी में अच्छे आउतर मिलेगी वेर्थ की रोग रिण रिपुशमन्दी मामलों से शिटकारा मिलेगा और कानूनी मसलवा में विशाफलता मिलेगा आपकी यूवा है आप विद्यारती हैं आपकी कठीन परिश्नम आपकी संगर्स का फून लाब मिलेगा पारवर एक सवयोग से केरियर कारोबार शिक्शा के छेतर में अनकूल वातावन मिलेगा और मनोश परिख्शा प्रखशापना मिलेगी क्या करें पारवरे जीवन को अनकुल बनाएं क्या ना करें बहुत ज़रूरी है जो बता रहा हूं कि श्यम वांच चला कर यातरा में शुबंग साथ सुब्रंगरे भागिया आपकी पक्ष्पन पच्छत्र प्रसंद लाप का संकेदरे मकराश वालो प्रातकाल नित्य करनों शनानों प्रांद सर्धा पूर्वक आता नहीं होता है यहूं का आता इसनों थोड़ा सकर बूरा मिला जी और चीटियों को डाल के आजाएं सारे कश सारी परिशाद करा मिलेगा नमनंग परबात होगी लेकिन थोड़े से एंकार को कम करिया अतितिक आतम विश्वास से बचिया परिवार को शाथ लगिए परिवार की सुनिये आज थोड़ा सा अध्यात्म मावल अच्छा रहेगा संसानेत का अउसर मिलेगा और संतों की वानी को जिवन में उतार दिया बुजरगों की वाने को जीवन में उतार दिया कष्ट परेशानी रुकावते स्वता ही दूर हो जाए परवर्वेश्टा ठीक रहेगी आई में कमी जरूर है लेकिन खर्चे पूरे होंगा थोड़ा सा संतान की वज़े से कास होने का संकेत नजरा रहा है उससे बचना आप युवा है आप व समाजिक कारियों को महतु दना चाहिए क्या ना करें पारवरिक मद्विद को ना पन अपने दे राज का सुबंग चार है सुबंग ग्रह है भागिया आपकी पक्ष में सतर प्रसंड लाब का संके दे रहें कमराशिवालों आज प्रातकाल नित्य कर्में शिनान प्रन सर्ध प्रतिकूल और परिशानी का संके दे रहें मनोबल कमजूर होगा मनोवश्यक्ता में कि पूर्ची के लिए जी जान लगाना पड़ेगा तब शपलता वो नहीं मिलेगी जो मिलना चाहिए आज उच अधिकारी और अपसरों से समंद बीड़ सकते और समंद बीड़ने की बात बात टोकाट टीपनी करते हैं इसकी वज़े से भी आपकी अपने आज आपसे दूर रहेंगे इसलिए कारी में व्यवधान ज्यादा रहेगा अपनों को साथ लेगे और अपनों को साथ नहीं लेंगे तो धन समंदी परिशानी है माता का स्वास्ति प्रभावित हो सकत क्या करें कामकाज नोकरी व्यविशार में शत्रक रहना पर क्या ना करें कानूनी दाइरे ने तोड़े सुबंगति में सुब्रंग भ्ल्यू भाग्या आपके पक्ष में केवल तीस परसंटी लाब का संके देरें मिंदा स्वाल प्रतकाल नित्यकर नोशन आनो परन स्रधा विवाद नहीं तरक नहीं भय नहीं भरम नहीं भ्रांती नहीं सेकंड ओपनेंट गद्र आपका था आपका है आपकी का रहेगा मनो नम्रमानो यह आपकी मर्जी साथ और नमना रहें अब मैं नोकरी को लिए बहुत सुंदर उपाए बता रहा हूं बहुत से मित्रों ने का बार-बार ट्रांसफर हो रहा है या बहुत से नहीं बनती है पांच गराम सुर्मे की डली पांच गराम सुर्मा मार्केट मिल जाए अपने उपसे एंटी क्लोग वाई साथ बार उसारी और ऐसी जगे पर दबा दीजिए जहां हल नहीं गड़ा हो लगातार लगातार यह सुर्मा ग्यारा सनिवार दबा दबा के देखेगा लाब मिल जाएगा नमनान और बात करते हैं नुस्का कुछ लोगों ने खासा पेट बहुत भारी भारी रहता है साधान सा उपा है मुली के टुकुडे को कार देजिए उसमें सेंदा नमक थोड़ी से काली मिल और शेवन करिए लाब में जाए फिर भी पेट में कोई प्रॉब्लम भाई डॉक्टर को तुरून देखा है कि पेट का मामला बड़ा सम्वेदल सीले चिकसा मेला पर भाई ना करें मित्रों शाथ्यों पुने निवेदन ये मेरा अनभाव है लादने का सभावनी शेकन उपने का अधिकार आपका है हाँ भूल से भी कोई भूल हो गई दोना हाज जोड़कर समाप्राति आप शुखी रहे आप स्वास्तर है समर्दी सीले सने देव की चल्णों मेरी प्राति ओम नमो ना रहे रास्तान का हर व्यक्ति जानता है अग्दाति महराज गायों से बहुत प्य यह मेरा जीवन का लक्ष रहा है मनश्य हूं और मानव होने इतनाती मेरा करतव है कि मैं अपनी राष्ट के शेवा करूँ मैं इस राष्ट का नागरिक हूँ तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गोश्यवा में अपना जीवन इस राष्ट के साथ लगाया है वरतमान प्रस्तियां आर्तिक दस्ट कौन से मेरी अनकूल नहीं है धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजे नहीं पहले भी कभी नहीं मांग रहा हूं अब भ दन नहीं चाहिए लेकिन वरतमान में जो आर्तिक प्रस्तिय हैं वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि सनिधान गोश्याला की गाएं तुखी नहीं रहे इसके लिए मुझे आपका स्योग चाहिए और स्योग के लिए मैं श्योम आपके साथ खड़ा हूं आपक साथ खड़ा रहूँगा पूरी साल खड़ा रहूँगा जब तक जिऊंगा तब तक खड़ा रहूँगा नंबर आ रहा है इन नंबरों पर शंपर करी आप मेरे से बात करी लेकिन इसकी आवज में गायों के लिए चाहरे की व्यवस्ता कर लिए और इसलिए मैंने कहा था क भाई थोड़ा दिन इस समय में परेशाने में हूँ और मेरी गाएं चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान है ऐसा हिरुदे से आया लोगों ने कहा कि राश्र आप से प्यार करता है दाती माराज एक बार निवेदन करिए तो मैं दान नहीं मांग रहा हूँ फिर भी मैं अभी भी मेरा ये एंकार नहीं है सातियों मेरा राश्र पर है मैं ये नहीं कहा रहा हूँ मैं ये कहा रहा हूँ मैं परिश्रम करूँगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की वेवस्ता करिए सनिभगवान आपकी रक्षा करेब आपका जीवन सदा खुश्यों से भरा रहेगा ऐसा मेरा निवेद है और वे लोग जो शक्षम है शामर्थेवान है और जिने दाती महराज के जोती से समधान की आवश्यक्ता नहीं तो उनको मेरा प्रणाम क्योंकि बहुत से लोगों को मै जाद रखूंगा मित्रों समय ऐसा है कि मेरी प्रस्ति आर्तिक दस्टिकों से अनकोर संकेत नहीं दे रही है इसलिए मैंने राष्ट कहा कि सनिधान गोशाला में परिशानी नहीं चाहिए सरकार स्रकोर्ट कर रही है अपनी शिमाओं में रहते वे जो सरकार करते हैं लेकिन उसे पूरा नहीं पढ़ता है ये आप भी जानते हैं शासन की अपनी एक शिमा है और अपनी मर्याद है और शासन के पास और बहुत से काम है लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देखते भी हिरदे से पुने एक बार ने वेजन करना जाता है कि आपको लगता है कि दाति महराज के साथ सनिदाम गोशाला में खड़ा रहना है नंबर है ज़रुषयो कर पेरा कोई दवाव नहीं है प्रातरा थी ओम नमुन आरे ओम नमुन